हलो बच्चो तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्या होगा इलेक्ट्रिक फिल्ड की वैल्यू का फॉर थिक नॉन कंडक्टिंग शीट तो हमने जैसा अल्रेडी प्रिविएस वीडियो में देखा था कि थिक नॉन कंडक्टिंग शीट की वजह से जो इलेक्ट्रिक फिल्ड इन्टेंशिटी होती है अंदर वो होती है रो एक्स बाई एपसिलन नॉट जहाँ पे एक्स जो होता है वो सेंट्रल बाइसेक्टर लाइन से distance होती है यह by sector line है न यह sheet को दो में divide कर रही है इससे x दूरी पर electric field अंदर यह होती है और बाहर होती है rho t by 2 epsilon naught जहां पर t क्या है sheet की thickness ठीक है बच्चो तो अब जो है हम अगर यह देखें कि graph कैसा होगा तो बड़ा simple सी बात है यहां पर आप यह देख सकते हो कि electric field और x linearly proportional है दिख रहे है आपको electric field और x क्या है linearly proportional तो बड़ा यह जो graph होगा यह straight line होगा है की नहीं और यह straight line जो है इसका slope भी अपन देखते हैं पर पहले line मनाए यह straight line होगी और let's suppose यह जो angle है यह alpha है है ना origin से जाईगी है straight line y बराबर mx है तो यह tan alpha किसके बराबर है tan alpha होगा इसका slope slope होगा rho by epsilon not दिख रहे है आपको यह जो चीज है e और x के अलावा rho by epsilon not यह slope होगा constant होगा ठीक है और बाहर है ना electric field जो है rho t by 2 epsilon not जहां पर t का है sheet की thickness तो यह तो constant है यानि बाहर वाले point पे electric field जो है वो distance पे depend नहीं करती तो वो constant होती है इसलिए बाहर जब यह graph बनेगा तो यह constant हो जाएगा और पीछे भी ऐसा ठीक है अब आप यह भी सोच रहे होगे कि सर यह पीछे जो आपने graph बनाए है negative क्यों गया है तो बेटा अगर sheet के आगे electric field जो है वो right side पे है मतलब यहाँ पे कहीं पे electric field जो होगी वो right side पे positive x-axis की तरफ होगी तो पीछे की side negative x-axis की तरफ होगी तो यही फरक है और जो electric field की value होगी है ना वो आप देख सकते हो यह value यह होगी rho t by 2 epsilon 0 rho t by 2 epsilon 0 यह जाएगी minus rho t by 2 epsilon 0 तो यह बेटा electric field intensity का graphical representation है for a thick non-conducting sheet तो मिलते हैं पन next video में thank you